Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 11 और जो हमारा चैप्टर नंबर 11 रहता था उसके कुछ क्वेश्चंस रहते हैं और चैप्टर नंबर 12। सो दो चैप्टर्स के हम आज क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इनकी जो एक्सप्लेनेशन है मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके साथ साथ क्वेश्चंस के साथ साथ आपका जो चैप्टर है उसको भी ब्रीफली एक्सप्लेन कर दूँ ताकि आपको कॉन्सेप्ट जो टॉपिक्स हैं आपके वो ईजिली क्लियर हो जाएं। ठीक है। सो अगर आप चैनल पे नए हैं then please subscribe the channel, like and share also. इसके अलावा आपके measurement of time के जो भी वीडियोस हैं, जो भी आपके प्रीवियस क्वेश्चंस हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, आपको सारी प्लेलिस्ट सेपरेटली मिल जाएंगी। सो ताकि आप ईजिली उनके क्वेश्चंस को सर्च फाइंड कर सकते हैं और ईजिली उन्हें लर्न कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर नंबर 11 से क्वेश्चन है। Which Samvat is also called as Mahabharat Samvat और युधिष्ठिरा सामवत। सो किस सामवत को महाभारत सामवत या फिर युधिष्ठिर नाम से भी जाना जाता था? सो, इसका आंसर है that is Kalyuga Samvat, जिसको हम कलयुग बोलते हैं। इस, इसका दूसरा नाम है महाभारत या फिर युधिष्ठिरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kalyuga Saṃvatsara was starting started in which year. So Kalyug Saṃvatsara जो हमारा टाइम पीरियड था वो कब स्टार्ट हुआ था? सो, ये स्टार्ट हुआ था 1302 बीसी में। Next question, Tamil year starts on और अराउंड अप्रैल। जो तमिल ईयर है वो किस डेट को स्टार्ट होता है या किस डेट के आसपास स्टार्ट होता है? तो आपको याद रखना है 14 अप्रैल। ठीक है, या फिर यह आंसर ऐसे आ सकता है अप्रैल 14 को कौन सा ईयर आपका स्टार्ट होता है? So that is Tamil year. Next question आता है when the Persian new year begins in India and Pakistan. जो जो हमारा पर्शियन न्यू ईयर है वो किस दिन स्टार्ट होता है इंडिया और पाकिस्तान में? सो, इसका करेक्ट आंसर है that is अगस्त 17। इसके अलावा जो पर्शियन ईयर है इंडिया और पाकिस्तान को छोड़ के जो अदर कंट्रीज़ हैं या अराउंड द वर्ल्ड है वो कब स्टार्ट होता है? That is March 21। So इसको याद रखना, इंडिया और पाकिस्तान में ये स्टार्ट होता है अगस्त 17 और एक्सेप्ट इंडिया एंड पाकिस्तान ये स्टार्ट होता है मार्च 21। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये जो क्वेश्चन है ये हमारा ट्वेल्थ चैप्टर से है।
जिसका नाम शायान एंड निरायान है। सो, इसका फर्स्ट क्वेश्चन है the word Uttarayan means towards which direction. So सबसे पहले आप ये सुनो, जो आयान वर्ड है, वाई ए एन ए, आयाना, देखो ये लास्ट वर्ड है ना, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है मूवमेंट, ठीक है। सो इसने पूछा है उत्तर, उत्तर वर्ड हम किसके लिए यूज़ करते हैं? पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। सो उत्तर is for north. सो इसने बोला है the movement towards which direction is known as Uttarayan. So towards north is known as Uttarayan. Next question हमारा आता है दक्षिणयान। सो आपको पता है ये दक्षिण means south. So the movement towards south is known as Dakshinayana. Next question आता है dash words means movement along with the vernal equinoxes. So इस चैप्टर में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि दो वर्ड हैं, Sayana system and Nirayana system. So सबसे पहले इनके बारे में सुनो, ये क्या होते हैं। सयाना का मतलब होता है, इसकी बात कर रहे हैं सबसे पहले हम, इसका मतलब होता है the movement along the vernal equinoxes. Vernal equinoxes के साथ साथ की मूवमेंट को हम शयान बोलते हैं, ठीक है। सो सयान सिस्टम क्या होता है? मैंने बोला सिस्टम, तो सयान सिस्टम ये होता है जब आपका when the position of heavenly bodies, जो ये दो सिस्टम है निरायान और सयान, इनका यूज़ किया जाता था किस लिए? हेवनली बॉडीज़ की पोजीशन को मेज़र करने के लिए, ठीक है। जब किसी भी हेवनली बॉडी की पोजीशन को मेज़र किया जाता है considering the movement along the vernal equinoxes, उस सिस्टम को हम सयाना सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है। मतलब आपके वर्नल इक्विनॉक्सिस के साथ साथ अगर मूवमेंट हो रही है, अगर उस मूवमेंट को हम कंसीडर करके हमारी हेवनली बॉडीज़ की पोजीशन को मेज़र करते हैं, so that system was known as Sayana system. Next question आपका आता है, जो वर्नल इक्विनॉक्सिस हैं they precise dash angular seconds every year. So कितना प्रिसीजन शो करते हैं आपके vernal equinoxes? They show the precision of 50.2 angular seconds per year, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है, dash system is used to measure the position of heavenly bodies from a fixed point of reference. So next आपका सिस्टम आता है निरियाना सिस्टम। निरियाना का मतलब होता है नो मूवमेंट और neglecting the precision of equinoxes, ठीक है। सो इसने बोला है जब हम किसी भी हेवनली बॉडी की पोजीशन को मेज़र करते हैं from a fixed point of reference, so उस सिस्टम को हम बोलते हैं निरियाना सिस्टम, ठीक है। सो ये आपका क्या है, Nirayana system, जिसके अंदर आपका मेज़र करने के लिए, पोजीशन मेज़र करने के लिए हम कोई फिक्स्ड पॉइंट यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये फिक्स्ड पॉइंट कितना है आपका, किस डेट को है, देखो this fixed point has been fixed on twenty first March. आपका जो Nirayana सिस्टम है, मैंने बताया एक फिक्स्ड पॉइंट या रेफरेंस पॉइंट से हम उसको स्टार्ट करते हैं काउंट करना। सो वो फिक्स्ड पॉइंट क्या है, that is twenty first March in Gregorian calendar. Gregorian calendar के अकॉर्डिंग वो फर्स्ट मार्च है जिससे हम Nirayana सिस्टम को कंसीडर करते हैं, कैलकुलेट करना या मेज़र करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, नेक्स्ट टॉपिक है कि जो हमारे वर्नल इक्विनॉक्सेस हैं वो शिफ्ट क्यों करते हैं। सो, हमारा क्वेश्चन है earth axis of rotation is tilted dash degrees from the plane of its orbit around the sun. So जो हमारा अर्थ का एक्सिस है वो कितना डिग्री टिल्टेड है, वो टिल्टेड है 23.5, और इसी वजह से हमारा जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो थोड़ा टिल्टेड है, इसी वजह से हमारे जो इक्विनॉक्सेस हैं वो शिफ्ट करते हैं, ठीक है। तो कितना डिग्री टिल्टेड है आपको याद रखना है, that is 23.5 degrees. Next आता है the star aligned with the axis of rotation towards the north is called. जो हमारा स्टार नॉर्थ की साइड होता है उस स्टार को हम क्या नाम देते हैं, सभी को पता है, उसको हम पोल स्टार कहते हैं, that is known as pole star. Next question आपका आता है the motion of dash axis is called precession of equinoxes. So किसके मोशन को हम प्रीसीजन ऑफ इक्विनॉक्सेस कहते हैं? सो, आपको पता है अर्थ का जो आपका ऑर्बिट है, एक्सिस ऑफ रोटेशन है, वो टिल्टेड है। So the motion of earth axis is called precession of equinoxes. Next question है dash is the great circle on the celestial sphere representing the sun's apparent path during the year. So ये मैं आपको काफ़ी फर्स्ट चैप्टर में बता चुकी हूँ कि एक ग्रेट सर्कल होता है जो हमारे सन की पाथ को, अपेरेंट पाथ को शो करता है ड्यूरिंग द ईयर, उसको हम क्या बोलते हैं, that is known as ecliptic. ठीक है, ये एक अपेरेंट पाथ होता है सन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है the equator is itself to the axis of rotation of earth. जो इक्वेटर है वो कहाँ प्रेजेंट है, वर्टिकल है, हॉरिजेंटल है या फिर परपेंडिकुलर है? सो, इसका आंसर आएगा the axis is itself perpendicular to the axis of rotation of the earth. ठीक है, नेक्स्ट है the celestial equator divides, इसके अलावा एक और चीज़ सुनो आप इसके बारे में, एक्लिप्टिक के बारे में मैंने आपको बताया था। एक्लिप्टिक क्या होता है, जो आपका सन का अपेरेंट पाथ है, सो उसको 12 सेगमेंट्स में डिवाइड किया गया है, दैट इज़ 12 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। और हर पार्ट कितने डिग्रीज पे है, दैट इज़ 30 डिग्रीज। ये हमने प्रीवियस चैप्टर्स में किया है, एक तरह से रिवीजन है, ये हर चैप्टर में रिपीट हो रहा है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ ये। और हर सेगमेंट का नाम क्या है, हर सेगमेंट को हम राशि बोलते हैं। नाम दिया गया ना, जो आपके ज़ोडाइक साइंस हैं उनके अकॉर्डिंग हर सेगमेंट को नाम दिया गया है। तो ये आपका एक्लिप्टिक के बारे में था। नेक्स्ट आपका आता है celestial equators divide the mega circle into two equal halves, namely the northern and the southern. देखो जो हमारा अर्थ इक्वेटर होता है, एक बात याद रखना, इक्वेटर होता है वो अर्थ को डिवाइड करता है दो पार्ट्स में। इसको एक को तो हम सदर्न और एक को नदरन, नॉर्दर्न, क्या बोलते हैं उन्हें हम, उन्हें हम हेमिस्फेयर बोलते हैं। लेकिन जो सेलेस्टियल इक्वेटर है वो हमारे अर्थ को दो हाफ में डिवाइड करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, नॉर्दर्न और सदर्न स्काई बोलते हैं। याद रखना, सेलेस्टियल इक्वेटर हमारे अर्थ को दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है, जिसे हम सदर्न और नॉर्दर्न नदरन स्काई बोलते हैं, ठीक है। और इक्वेटर जो अकेला इक्वेटर है वो हेमिस्फेयर में डिवाइड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in how many years the vernal equinoxes equinox recedes by a degree. So कितने टाइम पीरियड में हमारा जो वर्नल इक्विनॉक्स है वो एक डिग्री रिसाइड रिसीड करता है। So that is approximately 72 years. So इसका एक्यूरेट आंसर आपका आएगा 71.45 ईयर्स लगते हैं आपके वर्नल इक्विनॉक्स को 1 डिग्री रिसीड करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the celestial equator is currently inclined by how many degrees to the ecliptic plane. So जो करंट में जो हमारा सेलेस्टियल इक्वेटर है वो कितना इंक्लाइंड है, so that is 23.44 degrees. Next question है आपका, it takes dash years for the vernal equinox to pass through one zodiac sign. So एक ज़ोडाइक साइन में से पास होने के लिए कितना टाइम लगता है, कितने ईयर्स लगते हैं। सो इसका करेक्ट आंसर है 2143.5, ठीक है। सो 2143.5 ईयर्स आपके लगते हैं एक वर्नल इक्विनॉक्स को पास होने में एक ज़ोडाइक साइन के अंदर से।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, the vernal equinox was situated in the front of the star in the Vedanga Jyotisha period of Indian astronomy. So जो हमारा वेदांगा पीरियड था, वेदांगा ज्योतिषा पीरियड था, उस टाइम पे जो वर्नल इक्विनॉक्स थे वो कहाँ सिचुएटेड थे, किस स्टार के फ्रंट में सिचुएटेड थे? सो, इसका आंसर है चेत्रा। हमारा जो चेत्रा स्टार है उसके सामने हमारा वर्नल इक्विनॉक्स सिचुएटेड था और उसी टाइम पे चेत्रा स्टार वाली जो पोजीशन है इसको कंसिडर किया गया था एज द ओरिजिन ऑफ मेष राशि। जो मेष राशि है उसका ओरिजिन पॉइंट या बिल्कुल आप स्टार्टिंग पॉइंट कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, today the vernal equinox has receded dash by 24 degrees from its initial position. So जो आज के दिन हमारा जो वर्नल इक्विनॉक्स है वो 24 डिग्रीज रिसीड हो चुका है, आगे या पीछे। सो, इसका आंसर आएगा आपका बैकवर्ड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, due to the backward receding of vernal equinoxes a gap of dash degrees has caused between Sayan Aries and Nirayan Aries. So कितने डिग्रीज का आपका जो डिफरेंस है वो हो चुका है, दैट इज 24 डिग्रीज। आपका लास्ट क्वेश्चन है, throughout the year the sun travels from dash degrees 26 minutes 22 seconds north, जिसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी बोलते हैं। ये आपका थर्टींथ चैप्टर का क्वेश्चन है। डोंट वरी, नेक्स्ट वीडियो में डालूंगी थर्टींथ के और क्वेश्चंस। टू डैश, तो आपका जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है उसका डिग्री कितना है? सो दे आर 23 डिग्रीज। जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो भी सेम है और कैप्रिकॉन है वो भी same, that is 23 degrees 26 minutes and 22 seconds. So ये आपके कुछ क्वेश्चंस थे चैप्टर नंबर 11 और 12 के। Thank you for watching students. जो आपका थर्टीन चैप्टर है, 14 और 15, इनके आपके क्वेश्चंस मैं इवनिंग तक अपलोड कर दूंगी। Thank you for watching, stay connected, stay tuned and like and subscribe the channel also.